सो हेलो फ्रेंड्स, एक और नए लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको एक और नए बुलिश कंटिन्यूअस चार्ट पैटर्न के बारे में बताने वाला हूं, जिसका नाम है बुलिश ट्रायंगल। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपल नहीं, मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करता हूं। ऑन करने के बाद से आज मैं आपको व्हाइट बोर्ड पर समझाता हूं। तो यहाँ पर मैं आपके लिए लिखा हूँ बुलिश ट्रायंगल। ये जो है आज हम इसी के बारे में समझने वाले हैं, बुलिश ट्रायंगल। तो ये आपको चार्ट पर किस तरह से देखने के लिए मिलते हैं, सबसे पहले मैं उसे समझा देता हूँ। तो ये चार्ट पर जैसे जो है ये आपको अप ट्रेंड में मिलेंगे। एक बार जो है ऊपर में आपको तीन बार रेजिस्टेंस लिया हुआ दिखेगा। ऊपर में कितने बार रेजिस्टेंस लिया हुआ दिखेगा आपको, तीन बार दिखेगा। उसके बाद से ये जो ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे आपका टारगेट हो जाता है। कहाँ पे आपका टारगेट हो जाता है, यहाँ पे आपका टारगेट हो जाता है। जस्ट देखिए, ये जो है आपका पहला रेजिस्टेंस होगा, यहाँ पर आपका दूसरा रेजिस्टेंस, यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस होगा। वैसे ही यहाँ पर आपका पहला सपोर्ट होगा, वैसे ही यहाँ पर आपका दूसरा सपोर्ट होगा, उसके बाद से यहाँ पर तीसरा सपोर्ट होगा। तो इसको आपको देख लेना है, ये चार्ट पे बनेगा तो किस कंडीशन में ये वर्क करेगा उसे आइए मैं समझाता हूँ। तो सबसे पहले मार्केट का जो ट्रेंड होना चाहिए वह कैसा होना चाहिए, सबसे पहला पॉइंट है मार्केट का जो ट्रेंड होना चाहिए वह अप ट्रेंड में होना चाहिए। अप ट्रेंड में रहेगा तभी बुलिश ट्रायंगल आपको चार्ट ये वर्क करेगा। दूसरा जो है, जब आप एंट्री बना रहे हैं तो उस टाइम में वॉल्यूम क्या होना चाहिए, वॉल्यूम जो है बढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप जब एंट्री बना रहे हैं और वॉल्यूम नहीं बढ़ रहा है तो आपको एंट्री नहीं लेना है। तो चलिए अब इसमें समझा देता हूँ कि आपको एंट्री कैसे लेना है और ट्रेड कैसे करना है। तो सिंपल ने आपने भी समझा कि मार्केट का जो ट्रेंड होना चाहिए अप ट्रेंड में होना चाहिए। मार्केट का ट्रेंड आप समझ गए कि अप ट्रेंड में है। यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो अप ट्रेंड में है। तो फर्स्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे है, सेकेंड रेजिस्टेंस यहाँ पे, थर्ड रेजिस्टेंस यहाँ पे है और थर्ड सपोर्ट पे ये जो है आपका यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस प्लेस करना है। क्या प्लेस करना है, एसएल आपको प्लेस करना है। और यहाँ पे ये जो नेक लाइन है इसको जब ब्रेकआउट करता है तो आपको अपने ट्रेड में एंट्री बना लेना है और टारगेट जो है आप मार्केट के ऊपर रहने दें। टारगेट को क्या करना है, आपके मार्केट के ऊपर रहने देना है, क्योंकि टारगेट देखिए आप कितना टारगेट ले सकते हैं आपको नहीं पता। आप जो है अपना सिर्फ स्टॉप लॉस ही प्लेस कर सकते हैं। आपको मार्केट में लॉस कितना लेना है आप उसे ही सिर्फ जान सकते हैं। टारगेट कितना मिलेगा ये मार्केट के ऊपर रहने दे। अगर आप स्टार्टिंग में हैं तो आपको 20 पॉइंट 30 पॉइंट लेकर मार्केट से यानी कि स्कैल्पिंग करके निकल जाना चाहिए। तो इस तरह से आप वर्क करते हैं तो मार्केट में आपको अच्छा खासा जो है प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।